हेलो, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ। सुबह के ग्यारह बज चुके हैं। आप सभी का तहे दिल से स्वागत है इस शानदार सेशन में। Mensuration का आज हम पार्ट फाइव पढ़ रहे हैं और आज हमारा जो टॉपिक है वो हम पढ़ेंगे सर्कल और इसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम प्राप्त करने वाले हैं। Mensuration अपने आप में एक बहुत बढ़िया टॉपिक है और इसे इतनी आसानी से मैं खत्म करने वाला नहीं हूं क्योंकि मुझे पढ़ाना है पूरा डिटेल में और ये सारी चीजें मैं तभी कर पाऊंगा जब आप पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो बस अच्छा पढ़िए। हाँ चलिए स्टार्ट करते हैं चीजों को बिना किसी देरी के। और Mensuration से पहले आपको मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो सीईटी हो, चाहे वो बैंक हो, अब तो वैसे भी इस बार सब लास्ट एग्जाम है, अब एक ही कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा, तो इसके लिए तैयारी मैं करवा रहा हूं मेरे फाउंडेशन कोर्स में। अभी से ही मैंने तैयारी शुरू करवा दी है और ये सभी एग्जाम्स के लिए होती है। एसएससी एग्जाम में मेरा कोर्स मिलेगा, अभी से तैयारी करोगे तो फिर बाउंस बैक भी अच्छा करोगे, समझ रहे हो ना। तो सारा खेल बस पलटवार करने का है। गेट सब्सक्रिप्शन पर जाइए, बारह और चौबीस महीने का लीजिए और अभी लीजिए क्योंकि यही सही समय है और इस सही समय का उपयोग करना आपको मैं बता रहा हूं। बाकी फिर बाद में तो फिर आपको पता ही है, तैयारी तो करनी है ना। बारह और चौबीस महीने का लेकर बढ़िया तरीके से जुड़िए। और आप अनअकैडमी पर किसी भी सब्सक्रिप्शन में आप साहिल टेन अगर कोड लगाते हैं तो आप वहां पर जुड़ सकते हैं, बिना किसी गैप के लगाइए और किसी भी सब्सक्रिप्शन में टेन परसेंट का ऑफ पा सकते हैं आप, ठीक है। और ये रात को जो मेरा आठ बजे कैच द मैच चलता है, रेगुलर रहिए। और अब इसमें जो भी आपका पेपर हो चुका है, जिनके पेपर नहीं हो चुके हैं, ये आप सभी को लेना है, साथ के साथ ग्रुप डी वालों को भी लेना है, क्योंकि इसमें आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें सीखने को मिलती रहेंगी जो आपके पेपर में काम आने वाली हैं। लिंक आपको मैं कमेंट बॉक्स में डाल देता हूं। साहिल, साहिल टेन आपको कोड लगाकर वहां पर अनअकैडमी पर जुड़ना है। कैसे आप जुड़ पाएंगे मैं बता देता हूं। एसएससी एग्जाम पर आपको जाना है, स्पेशल क्लास पर आपको जाना है, मेरा नाम सर्च कर लेना, मेरी प्रोफाइल को कर लेना फॉलो, और मेरी फॉलो करने के बाद मेरी प्रोफाइल के अंदर स्पेशल क्लास का एक टैब आएगा, वहां पर सी ऑल पर चले जाना। फिर उसके बाद एट पी एम वाली क्लास आपको देखनी है, ठीक है। और अगर आपसे क्लास देखने से पहले कोई कोड पूछे या टेस्ट सीरीज देने से पहले कोई कोड, कोड पूछे तो Sahil ten as a unlock code लगा देना, ठीक है। ये सेट नंबर टू में आईबी का आज करवाने वाला हूं, तो काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। ये डेली में अभी जब तक आईबी का एग्जाम नहीं हो जाता बीस तारीख तक, लगातार मैं साढ़े बारह बजे आपको आईबी का आ, सेट कराने वाला हूं, साढ़े बारह बजे, ठीक है। उसके बाद में एनटीपीसी को फोड़ने के बाद अब ग्रुप डी की बारी लगा दी है मैंने, ठीक है। एनटीपीसी के बाद अब ग्रुप डी फोड़ने की बारी मैंने लगा दी है। ये कल तीन बज के तीस मिनट पर इवेंट होगा, साढ़े तीन बजे शाम को।
कल, है ना, कल साढ़े तीन बजे शाम को। साथ के साथ RRB NTPC के लिए नेक्स्ट फ़ेज़ या सीबीटी टू सबके लिए मैं जो क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूँ, ये सुबह लेकर आ रहा हूँ तेरह फरवरी सैटरडे सुबह ग्यारह बजे, ठीक है। साथ के साथ आईबी के लिए मैं ऑल अबाउट नंबर्स आपको बताने वाला हूँ कि एग्जाम में पहले पढ़ें जो काम आए, है ना। तो यहाँ पर नंबर्स के बारे में बताऊँगा। ये अपना इवेंट होगा सैटरडे को साढ़े बारह, ठीक है। और इससे पहले मैं टाइम स्पीड डिस्टेंस भी पढ़ाऊँगा, कल पढ़ा दूँगा टाइम स्पीड डिस्टेंस तो मैं, ठीक है। तो भाई पढ़ाई करो बस, मैं तो पूरा प्लानिंग के साथ चल रहा हूँ, आपको कुछ नहीं करना, बस आपको पढ़ना है। तो सबसे सटीक एनालिसिस के लिए इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं अपने क्वेश्चन जिनका पेपर हो गया है। चलते हैं आगे। आज हम बात करने वाले हैं चीजों की, जहाँ पर हम बात करेंगे सर्कल के बारे में। आइए, सर्कल, सर्कल क्या होता है? एक वृत्त होता है और उस वृत्त के बारे में पूरी जो जानकारी है वो बताना बहुत आवश्यक है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी नए भी होते हैं जो पहली बार इस शुरुआत कर रहे होते हैं, सर्कल का सी भी नहीं पता होता इनको। चलिए, तो हर एक चीज को देखते हुए चीजों को बताने वाला हूं। प्लीज थोड़ा ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट्स होंगे वो लाजवाब होंगे। अब क्या होगा, धीरे धीरे इन चीजों का रिलेशन बनने लगेगा। अभी तक तो हम इंडिविजुअल पढ़ रहे थे, जैसे कि रेक्टेंगल हो गया, ट्रायंगल हो गया, सर्कल हो गया, ये इंडिविजुअल अलग चीज है और इनका एक अब क्या बनता है, मिक्स क्वेश्चन बन जाता है कि सर्कल के परिमाप को रेक्टेंगल के बराबर कर दो और ये कर दो वो कर दो। तो ये सारी चीजें अब काम आने वाली हैं। तो स्टार्ट करते हैं चीजों को, अच्छे से पढ़ना जरूरी है। ये अगर आपका एक सर्कल है तो सर्कल की सबसे खास बात क्या होती है कि इसका एक केंद्र होता है जिसके सापेक्ष बना हुआ होता है। बचपन में हम प्रकार से एक सर्कल बनाते हैं और उससे एक निश्चित दूरी सर्कल से उसकी परिधि, ये आपकी क्या कहलाती है, ये परिधि कहलाती है। इसको हम कहते हैं सरकमफेरेंस, इसको हम कहते हैं परिधि। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि ये अगर एक आपका सर्कल का केंद्र है, इसको कहा जाएगा केंद्र, सेंटर, और सेंटर से बराबर दूरी पर होता है परिधि हमेशा, और उस बराबर दूरी को, उस निश्चित दूरी को, उस कांस्टेंट डिस्टेंस को ही हम क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं। उस कांस्टेंट दूरी को ही हम क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। उस कांस्टेंट दूरी को ही हम क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं। ये एक परिधि हो गई, सरकमफेरेंस हो गया। अब जो चीज प्रकार से बनाई जा सके वही आर्क है। तो अगर मैं गलत नहीं हूँ कि अगर मैं इसमें चार पॉइंट लगा देता हूँ या दो पॉइंट लगा देता हूँ, ये ए बी सी डी, तो क्या मैं ये भी तो कह सकता हूँ कि ये मेरे सारे चाप है, हाँ, आप इनको आर्क भी तो कह सकते हो कि अगर मैं बात करूँ इनके बारे में तो ए बी मेरा एक आर्क है, बी सी मेरा एक आर्क है, सी डी मेरा एक आर्क है और ए डी मेरा एक आर्क है। तो आर्क क्या होता है? किसी भी केंद्र को सेंटर सेंटर मानकर अगर आप कोई भी ऐसे खींच देते हो तो यह आपका एक आर्क है और इस सेंटर से उसके दोनों छोर की बराबर दूरी ये त्रिज्या होती ही होती है, क्योंकि है तो एक सर्कल का हिस्सा ही, है तो एक सर्कल का हिस्सा, वही आपका क्या हो गया, एक आर्क हो गया। अगर मैं इसकी बात करूँ तो यह एक आर्क हो गया, इसको हम कह सकते हैं चाप। ठीक है सर, समझ में आ रही थोड़ी थोड़ी बात? ठीक है। अब किसी भी चाप के दो बिंदुओं को अगर मैं मिला दूँ, जैसे कि मैंने आपके सामने एक सर्कल दे लिया और इस सर्कल के ये मैंने आर्क ले लिया एक, ये आर्क मैंने ले लिया, ये ए आर्क है, ये मेरा बी आर्क है, और इस सर्किल के इन दोनों आर्क को, अब आर्क जब, आर्क को जब कंसीडर करोगे, चाप को जब कंसीडर करोगे तो आप परिधि पर घूमोगे हमेशा, ये आपका आर्क रहेगा, आर्क कहीं और नहीं बन सकता। अब आप इस आर्क से बनने वाली आप एक जीवा बनाते हो, जीवा मतलब कॉर्ड, ये आपकी क्या हो गई, एक कॉर्ड हो गई। तो ए बी आपकी क्या हो गई, एक जीवा हो गई। तो जीवा की परिभाषा क्या हो जाती है, इसको अगर मैं सही भाषा में बताऊँ तो ये एक मेरी कॉर्ड है, यह मेरी एक जीवा है। और जीवा होती क्या है सर, ये समझने की कोशिश करना आप लोग। जीवा किसी भी वृत्त में, किसी भी सर्किल में परिधि के सरकमफेरेंस के किन्हीं भी दो बिंदुओं को मिलाने वाली जो लाइन होगी वो जीवा होगी। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जो कॉर्ड होगी किसी भी सर्किल में, उसकी परिधि पर स्थित किन्हीं भी दो बिंदुओं को मिलाने वाली, सर क्या ये जीवा है? हाँ। क्या ये जीवा है? हाँ। क्या ये जीवा है? यस। क्या ये जीवा है? यस, यस, यस। ये सारी आपकी जीवाएँ बन रही हैं। तो आप ये कह सकते हो सर एक जीवा ऐसी भी तो होगी जो इसके केंद्र से गुजरेगी, बिल्कुल। और आप खुद फील कर सकते हैं कि यह जीवा अगर ये सेंटर ओ है और उसके बाद बाकी की जीवाएँ मैंने ऐसे बना दी, तो आपके दिमाग में सिंपल सी बात यह आ गई कि जो ये सेंटर से गुजरने वाली जीवा है, जिसको मैं पी क्यू मान लेता हूँ, यही तो आपका व्यास होता है।
तो अगर आपको खुद फील हो रहा होगा कि अगर आप सबसे बड़ी जीवा को कंसीडर करते हो तो व्यास is the largest chord of a circle. Diameter आपका सबसे बड़ी जीवा है एक सर्किल की, क्योंकि उससे ऊपर जाओगे तो छोटा होता जा रहा है, उससे नीचे जाओगे तो छोटा होता जा रहा है। तो यही एक ऐसा जीवा होने वाली है जो लार्जेस्ट होगी। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि सर ये रेडियस और रेडियस है, इसको हम कहेंगे डायामीटर। तो पीक्यू हमारा क्या है? डायामीटर है। पीक्यू हमारा क्या है? डायामीटर है। इसको हिंदी में कहा जाता है व्यास, और व्यास हमारा क्या होता है? जीवा का दुगना होता है सर। व्यास जो हमारा होता है वो जीवा का दुगना होता है, और इसको हम क्या कह सकते हैं? सॉरी, त्रिज्या का दुगना होता है। और ये हमारे पास लार्जेस्ट कॉर्ड है, यानी कि किसी भी सर्किल में सबसे बड़ी जीवा, वही आपका क्या कहलाएगा? आपका क्या कहलाएगा? व्यास कहलाएगा। ठीक है, तो छोटा सा बेसिक है, ज्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है आपको। बाकी मैं हूँ, बाकी सब कुछ समझाऊँगा। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे देखते हैं। ये आपने समझा, इस व्रत के बारे में समझा, इसकी चीजों को समझा। आइए अब इस व्रत की थोड़े से जो फैक्ट हैं उनको भी हम क्लियर कर लेते हैं। सिंपल सी बात है, अगर आप एक सर्कल बना रहे हो तो एक एक चीज हम क्लियर करेंगे कि सर्कल हमेशा एक सेंटर पर एक प्रकार को चारों तरफ अगर आप घुमाते हो तो सेंटर पे कितना एंगल आपने बनाया। अगर आपके सामने मैं कंपास रखता हूँ, अगर आपके सामने मैं कंपास रखता हूँ, मान लो, ठीक है, अगर आपके सामने मैं कंपास रखता हूँ तो कंपास के पास हम यहाँ बात करते हैं इसके बारे में कि अगर ये आपका एक सर्किल है तो आप मुझे बताइए कि यहाँ पर जो सेंटर पर एंगल फॉर्म हो रहा है वो कितना हो रहा है। तो कभी भी जब पूरा गोला अगर घूम जाए तो हमेशा याद रखना 360 डिग्री आपका जो एंगल है वो फॉर्म होगा। कितना एंगल फॉर्म होगा? 360 डिग्री। मैं आपसे ये बात कहना चाहता हूँ कि बहुत मामूली बात लग रही होगी आपको, तो मैं अगर ये कहूँ कि पूरा का पूरा पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है वो इसी पर ही है। मतलब जो हम याद करेंगे, जो हम रट रहे हैं, जो हम कुछ भी कर रहे हैं ना, वो इसी पर है। तो क्यों ना समझ के चीजें को रटा जाए। चलिए सर, ये बात हमें क्लियर हो रही है कि यहाँ सेंटर पर जो एंगल फॉर्म होगा वो 360 होगा, तभी एक सर्किल बन पाएगा, अन्यथा सर्किल नहीं बन पाएगा भाई। चलिए ये बात समझ में आ गई। तो अगर हम बात करते हैं तो ये वाला जो हिस्सा है, अगर मेरा ओ है सेंटर, और अगर मैं बोल देता हूँ ये मेरी त्रिज्या है जो आर है, तो इसकी बात करिए एरिया की, तो इसका एरिया क्या होगा बताओ?
आराम से बताना। अगर मैं इस सर्कल के क्षेत्रफल की बात करना चाहूँ तो क्षेत्रफल क्या होगा? तो क्षेत्रफल होता है सर पाई आर स्क्वायर. क्षेत्रफल अपना क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, जहाँ पर पाई एक कांस्टेंट वैल्यू होती है। इसकी मान अभी तक कोई निश्चित नहीं है, लेकिन हम जनरली क्वेश्चन को हल करने के लिए बाईस बटे सात ले लेते हैं, या फिर अगर पॉइंट में लेना हो तो तीन पॉइंट चौदह ले लेते हैं। यह एक कांस्टेंट है या एक स्थिरांक है, तो डिपेंड्स तो आर पे करेगा। चलिए, अगर हम बात करते हैं परिमाप की या परिधि की बात करते हैं, तो किसी भी सर्कल की बात करूँ तो परिधि, जिसको हम कहते हैं सरकमफेरेंस, सुन लीजिएगा, जिसको हम कहते हैं सरकमफेरेंस। और अगर मैं बात करूँ परिमाप की, जिसको हम कहते हैं पेरीमीटर, क्या दोनों सेम ही होते हैं क्या? हाँ, अगर मैं बात करूँ इस सर्कल में, तो सर्कल में दोनों परिमाप और सरकमफेरेंस दोनों ही सेम होते हैं और वो टू पाई आर होते हैं। वो कितने होते हैं? टू पाई आर. ठीक है, तो जनरली हम बात जो कर रहे हैं वो इसी बात पे कर रहे हैं कि एरिया जो है वो रेडियस के स्क्वायर यानी कि यूनिट स्क्वायर के प्रपोर्शन में जा रहा है, और जो पेरीमीटर और सरकमफेरेंस है वो आपके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में जा रहा है। ठीक है, सो बेसिकली यहाँ पर आपके सामने ये टू पाई आर हो गया। अब मैं जस्ट आपको ये बताना चाहता था कि भाई जो भी हम यहाँ कर रहे हैं, जो भी हम यहाँ पढ़ रहे हैं, वह सिर्फ और सिर्फ क्या है, 360 डिग्री पर है सारा खेल। सुन रहे हो ना मेरी बात? ये आपको लिखा नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ ऐसे कहते हैं ना कि वो मिस्टर इंडिया वाली घड़ी वाली बात है, तो यहाँ वो छिपा हुआ है थीटा बटे 360, यहाँ वो छिपा हुआ है, यहाँ वो छिपा हुआ है, आप गलत नहीं कर रहे हो, यहाँ वो है, एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन जब आप 360 यहाँ प्लेस कर दोगे ना तो पाई आर स्क्वायर ही रह जाएगा, और जब आप 360 यहाँ प्लेस कर दोगे तो टू पाई आर ही रह जाएगा। बात समझ में आ रही है क्या? तो कुछ चीजें हैं जो छिपी हुई हैं और वो पता आपको होना चाहिए। देखो हम यूज नहीं करेंगे लेकिन काम बहुत आएँगी, क्योंकि ये पता होना चाहिए कि छुपा हुआ है और ये 360 पे बना, तो मैंने जब यहाँ 360 रखा तो पाई आर स्क्वायर आएगा, मैंने यहाँ 360 रखा तो पाई आर स्क्वायर आएगा। ठीक है, चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे प्रस्थान करते हैं चीजों पर। अच्छा, एक सर्कल एक पहिए की तरह वर्क करता है, एक पहिए की तरह, होता है। और पहिए से ही तो पाई का इजाद हुआ। जब पहिया बनाया गया ना, जब बड़े मतलब वैज्ञानिक जब पहिया बना रहे थे, जब पहली बार टायर घुमाया, पता नहीं कौन सी सभ्यता में, पुरातन सभ्यता में, तो उन्होंने ये पाई कहाँ से निकाला पता है? ये पाई यहीं से निकाला कि आपको एक ऐसी डायमेंशन बनानी है जो हमेशा कांस्टेंट रहे। तो इधर उन्होंने क्या कर दिया, जब पहिए का सरकमफेरेंस निकालने की बात आई तो पाई को रख दिया कांस्टेंट और अपने हिसाब से ले लिया कोई भी लंबाई या तार या फिर कोई पत्थर। अब उसको ऐसा काटिए जिसकी लेंथ, रेडियस जो व्यास है टू are, व्यास के रेस्पेक्ट में और पेरीमीटर के रेस्पेक्ट में का जो रेशो है, यानी कि पेरीमीटर और टू are का जो रेशो है वो हमेशा कांस्टेंट रहे, और उस कांस्टेंट का मान क्या हो, बाईस बटे सात या तीन पॉइंट चौदह हो। हालाँकि ये पूरा नहीं है लेकिन लगभग ऐसे आएगा। तो अगर कभी भी आपको कोई भी गोलाकार चीज को चेक करना हो ना, कोई भी गोलाकार चीज को चेक करना हो तो उसका यही आने वाला है, बाईस बटे सात ही निकल कर। ठीक है, ये वही निकल कर आने वाला है। आप चेक कर लेना कभी भी, जैसे कोई कॉइन को चेक करना है तो आप क्या करना, कॉइन की सरकमफेरेंस को नाप लेना, और वो तो आएगा ही है, तो उसमें लॉजिक क्या है, वो तो आना ही है वैसे भी, क्योंकि होता ही है। तो उन्होंने क्या किया कि एक कांस्टेंट को फिक्स कर लिया कि भाई हम इस 3.14 से आगे नहीं बढ़ेंगे, ये एक फिक्स कर लिया। फिक्स करने के बाद क्या हुआ, उनको ऐसे कॉम्बिनेशन बैठाने थे जो पेरीमीटर और डायमीटर का रेशो 3.14 हो जाए। तो उस तरह से क्या हो गया, आ, आ, तभी तभी तो हम एक प्रॉपर गोल शेप दे पाए। चलिए, तो चलो ये हो गई बात। अब क्या कह रहे हैं हम कि एक सर्किल एक पहिए की तरह होता है। तो आप मुझे बताइए, जब एक सर्किल रोटेट करेगा, जब एक सर्किल, अगर मैं बात करता हूं यहां पर धरातल पर, अगर एक सर्किल रोटेट कर रहा है तो अब आपको पता है कोई भी चीज रोटेट करती है तो यहां पर तो केवल हमें किसको कौन सा मोशन लेना है, हमें सर्कुलर मोशन तो लेना नहीं है कि भाई यहाँ भी आपका फोर्स लगेगा, यहाँ पर आपका त्वरण लगेगा, आगे की तरफ इसको लेके जाएगा, फिर ये यहाँ पर रोटेशनल मोशन लगने वाला है, वो सब नहीं पढ़ना है अपन को। हमें पढ़ना है कि लीनियर के तौर पर भाई दो तरह की गति होती है। जब कभी भी आप किसी पहिए को घुमाते हो तो दो तरह की गति आपके सामने आती है, पहिया रेक्टिलीनियर भी चलता है और पहिया रोटेशनल भी चलता है। तो हमें इसकी ऊर्जा नहीं निकालनी, हाफ ओमेगा स्क्वायर ऐसा कुछ नहीं निकालना है, हमें बस इतना पता लगाना चाहिए कि एक चक्कर में, एक रिवॉल्यूशन में तय दूरी कितनी होगी, यानी कि कवर डिस्टेंस, तय दूरी कितनी होने वाली, कितनी डिस्टेंस कवर करेगा। एक रिवॉल्यूशन की बात कर रहा हूं तो सर सिंपली हम देख सकते हैं कि अगर पहिया हमारा रोटेट कर रहा है तो अगर आप इस पॉइंट को यहां मान रहे हो तो ये पॉइंट दोबारा से यहां पर आ जाए, कहां पर, दोबारा से नीचे आ जाए, या फिर नीचे वाले पॉइंट को दोबारा से यहां आ जाए, तो एक पहिया जब पूरा घूमेगा तो वह अपनी पूरी परिधि कवर कर लेगा घूमकर, तो वह टू पाई आर जाता है। तो यहां हम कह सकते हैं कि एक रोटेशन में जो तय की गई दूरी होती है वो क्या होती है, टू पाई आर होती है। एक रोटेशन में तय की गई जो दूरी होती है टू पाई आर होती है, ठीक है ना। चलिए, तो चीजें क्लियर हैं कि भाई एक रोटेशन में आपकी तय की गई जो दूरी होगी वो टू पाई आर होगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ तक आपको समझ में आना चाहिए कि एक पहिए की तय की गई दूरी टू पाई आर हो गई। हमने चाप के बारे में पढ़ लिया, हमने जीवा के बारे में पढ़ लिया, यहाँ तक हमारा थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। अब हम आगे चलते हैं और आगे की चीज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं, अरे वाह, सेमी सर्कल। तो आगे की चीज आप डाल लीजिए सेमी सर्कल, इसको हम कहते हैं अर्धवृत्त, सेमी सर्कल, इसको हम क्या कहेंगे, अर्धवृत्त कहेंगे, ठीक है। चलिए अर्धवृत्त के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। अगर हम अर्धवृत्त के बारे में चर्चा करते हैं तो ये हमारा एक केंद्र हो गया, ये ए है, ये बी है, ये सी है। तो सबसे पहले बात करते हैं एरिया की। तो एरिया पैरामीटर को कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका जो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा इसका बताओ, आपका परिमाप यानी कि पेरीमीटर क्या हो जाएगा और आपकी परिधि क्या हो जाएगी। क्योंकि यहाँ बहुत कंफ्यूजन है, हो सकता है कि एग्जामिनर भी कंफ्यूजन में आए, आप भी कंफ्यूजन में हो, लेकिन हमें क्या चीजों को समझ समझ कर चलना है। देखिए तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि अगर ये आर रेडियस का आपका एक सेमी सर्कल है तो आपको सिंपली एक बात बताना चाहूँगा कि यहाँ अगर एक सेमी सर्कल है तो सिंपल सी बात है सर, इस सेमी सर्कल का जो एरिया होता है वो पाई आर स्क्वायर पूरे सर्कल का आधा होता है। ऐसा क्यों? मैंने कहा कि रटना नहीं है, पाई आर स्क्वायर तो ठीक है, तो इसके केंद्र पर बना हुआ कोण कितना है भाई साहब? 180 तो बना हुआ है केवल। तो जो इनविजिबल है उस इनविजिबल चीज को आप एक्शन में लाइए अब, कि जब सर आप यहाँ 180 रख दोगे तो अपने आप क्या आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर बटे दो आ जाएगा। तो इसलिए ये आधा हुआ। तो आपको पता है वो बात अलग है भाई, आधा है आधा हो गया, लेकिन कभी कभार 45 का भी तो आएगा, 40 का भी तो आ सकता है भाई। 40 का होगा तो कितना होगा, pi r square by nine, नहीं क्या? चलिए अब मैं परिमाप की बात करता हूँ। तो परिमाप की परिभाषा क्या होती है, उसी परिभाषा के हिसाब से मैं आपको ये डाउट में नहीं रखूँगा और वो चीज क्लियर करूँगा कि आपकी परिधि और परिमाप क्या कहेंगे बताओ। कुछ लोग इनको बराबर मानते हैं कि यार इसको परिधि बोल दीजिए, इसको परिमाप बोल दीजिए, आप क्या मानते हैं बताइए। अगर मैं इनको दोनों को बराबर मानूं तो बात आपकी सिर्फ एक ही आने वाली है कि अगर परिमाप की बात करें और इसी को ही मैं सरकमफेरेंस मान लूँ कि भाई यही परिधि मानिए, तो अभी हम यहाँ क्या कहेंगे, ये पाई आर होगा प्लस टू आर होगा, pi r plus two r, ध्यान रखना इसका, ठीक है। तो pi r plus two r, अब ये पाई आर क्यों आ गया? अरे वही वाली बात है यार, जब पूरा सर्किल होता है तो टू पाई आर होता है, आधा सर्किल है तो पाई आर होगा। और कभी भी अगर परिधि की बात करते हैं तो परिधि क्या होती है, अगर इस बिंदु से शुरू हुए हो या परिमाप क्या होता है तो इसी बिंदु पर वापस लौट के भी तो आना है। अगर आप लौट के नहीं आ पाए तो जब तक परिमाप पूरा नहीं होगा। तो पेरीमीटर की बात हमने कर ली। अगर हम सरकमफेरेंस की बात करते हैं तो मैं ये मानता हूँ कि सरकमफेरेंस जो है केवल और केवल इस परिधि का काम है, क्योंकि सरकमफेरेंस मतलब परिधि, अब परिधि मतलब ये, तो ये परिधि में तो नहीं काउंट होना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि मैंने जो ये लिखाया ये मतलब हो सकता है कि एग्जामिनर इसको परिमाप को ही परिधि माने, लेकिन आप चेक कर सकते हो, लेकिन आपके दिमाग में क्लैरिटी रहनी चाहिए। मैं आपको यहाँ वैसे ही पहले ही आपको मैं चेता रहा हूँ कि ऐसा जरूरी नहीं है कि इन चीजों को वो है अलग-अलग माने, वो ये कह सकता है कि परिधि बराबर है, तो कभी-कभार कंफ्यूजन हो जाता है बच्चे को, लेकिन आपके दिमाग में होना चाहिए कि ऐसा हो सकता है। तो आप गलती करने से पहले आप देखोगे कि कैलकुलेशन सही कौन से से आ रही है मेरी, ठीक है। तो अगर मैं परिधि की बात करूँ तो परिधि केवल मैं लिखता हूँ पाई आर, क्योंकि परिधि की बात मैं कर रहा हूँ केवल, ठीक है। तो दोनों में जो अंतर है वो मैंने बता दिया है और कारण क्या है वो ये भी बता दिया है। क्लियर हो गया my dear? चलिए अब हम आगे बात करते हैं। इस सेमी सर्किल के बारे में भी हमने चर्चा कर ली, काफी अच्छे से हमने चर्चा कर ली। अब हम आगे बात करते हैं वलय की। वलय, वलय एक ऐसी आकृति होती है जिसमें आपके क्या होंगे, दो सर्किल होते हैं। जो सकेंद्रीय सर्किल होते हैं इनको हम कहते हैं रिंग या वलय, वलय का एरिया। तो इस तरह के जब आपके सकेंद्रीय आपके वृत्त आपको मिलते हैं, सके, सकेंद्रीय वृत्त को क्या कहते हैं, ये आपका एक संकेंद्रीय वृत्त है, संकेंद्रीय वृत्त है। तो संकेंद्रीय वृत्त क्या होता है, जिसका सेंटर सेम हो, सेंटर एक ही हो, कोसेंट्रिक, कॉन्सेंट्रिक, ठीक है। तो अगर मैंने इसका एक ही सेंटर माना तो यहाँ पर आपके सामने क्या होता है कि बोले गुरुजी देखो इसकी रेडियस हो गई छोटा आर और मैंने इसकी रेडियस मान ली बड़ा आर, ठीक है। तो इस तरह की आपकी क्या होती है, बला होती है, बलय, ठीक है। अगर हम इसके बात करते हैं एरिया की, तो सिर्फ और सिर्फ अगर हम इसे एरिया निकालना चाहते हैं इसका, तो एक तरीके से ये आपने अंगूठी देखी होगी, रिंग, मैंने रिंग को बस थोड़ा सा बड़ा करके लिखा है और कुछ नहीं। तो रिंग में हमेशा ये जो एरिया होता है ना, यही काम का होता है, बीच में तो खोखला होता है। तो इस एरिया को अगर आपको निकालना है तो वह क्या होगा, तो सर सिंपल सी बात है, अगर यही आपका एरिया है जिसे हमें निकालना है तो बड़े सर्किल में से छोटा सर्किल जो कि खोखला है, जिसके अंदर कुछ है ही नहीं एरिया वाला पोर्शन, घटा दो तो पाई कॉमन आ जाएगा R square minus R square, pi R square minus R square. Clear, समझ में आ रही है बात आपको? चीजें क्लियर हो रही हैं क्या? जल्दी से मुझे बता दें पहले। अगर हम ये बात कर रहे हैं तो यहाँ पर इस बात पे भी मैं आपको चर्चा करवाना चाहूँगा कि यहाँ पर अगर आपसे थिकनेस पूछ ली कि भाई ये वलय कितनी मोटाई रखती है, तो बताइए क्या होगा। अगर मैंने आपसे पूछ लिया कि मोटाई बताइए, थिकनेस बताइए इसकी, कैसे निकालेंगे आप?
चलो, तो थिकनेस क्या होती है सर? अगर किसी भी चीज की हम मोटाई निकालना चाहते हैं तो ये हिस्सा जो होगा ये आपकी थिकनेस को बताएगा, और ये जो थिकनेस है ये क्या हो जाएगी, आर माइनस आर. तो कभी कभार आपको वलय का एरिया दे देगा, आर प्लस आर दे देगा, और A square minus B square वाला कॉन्सेप्ट आप लगा सकते हो यहाँ पर। ठीक है माय डियर, चीजें क्लियर हो रही हैं आप लोगों को? चलिए, सो अब एक चीज मेरे दिमाग में आ रही है, क्या आप इसका पेरीमीटर बता सकते हैं मेरे को? कितने लोग इस वलय का परिमाप मुझे बसा, बता सकते हैं? पेरीमीटर हो गया, सरकमफेरेंस हो गया, क्योंकि पूरा है तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सरकमफेरेंस कितने लोग बता सकते हैं? मजा तब आएगा जब आप सरकमफेरेंस थोड़ा सा मेरे को गाइड भी कर देंगे। <clears throat> बताइए भैया, पेरीमीटर क्या होगा? चलिए, तो कभी भी पेरीमीटर की अगर हम बात करते हैं तो पेरीमीटर दोनों सरफेस का आता है, टू पाई आर और टू पाई छोटा आर. तो ये आपका पेरीमीटर होगा, दोनों ही सरफेस का ऐड होकर आता है, माइनस नहीं होता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ तक आपको बात क्लियर हो गई। चलिएगा, तो ये हमने वलय भी पढ़ लिया अच्छे से, अब सारी चीजें हो गई। अब हम बात करते हैं सर्कल के एरिया एंड पेरीमीटर रिलेशन या सरकमफेरेंस रिलेशन। ठीक है, तो किसी भी सर्कल के, हाँ, किसी भी सर्कल के अगर हम बात करें एरिया और सरकमफेरेंस के रिलेशन की, तो आ जाइए। अभी मैंने आपको बताया था, यहाँ हम आर बराबर अगर सेवन ले रहे हैं, सुनना मेरी बात, तो अगर हम बात करते हैं एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, और सरकमफेरेंस जो होता है टू पाई आर होता है।
ठीक है, अब यहाँ पर जनरली हम जानते हैं कि आर बराबर सात ही क्यों लिया सर आपने, ये क्या होता है, वेल नॉन डेटा है, यानी कि ये ऐसा डेटा है जो अक्सर आपके यूज किया जाता है और अक्सर आपके काम आता है। क्यों? क्योंकि आप एरिया जब कैलकुलेट करते हो तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात लिखते हो, तो यहाँ पर आपको सेवन के मल्टीपल में ही डेटा देखने को मिलता है आपकी कैलकुलेशन को अच्छा करने के लिए। ऐसा नहीं है कि हमेशा सात ही आएगी या सात के मल्टीपल में ही आएगी, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी जनरली आपको जब क्वेश्चन फास्ट करना होता है तो ये चीजें काम आती हैं। चलिए तो देखते हैं भैया, तो यहाँ पर अगर मैं एरिया निकालना चाहूँ तो सेवन से सेवन मैंने काट दिया तो 154 एरिया निकल कर आ गया सर। ठीक है, अगर हम सरकमफेरेंस की बात करते हैं तो वह कितना निकल कर आ रहा है, टू इंटू बाईस बटे सात, और अगर मैं रेडियस को सेवन रख रहा हूँ तो ये होगा one fifty four, sorry two pi R है ना, ठीक है, फोर्टी फोर। अब मेरी बात को समझना और आपको खुद समझ समझ कर ये चीजें क्लियर हो जाएँगी। आप मुझे ये बताओ कि अगर रेडियस है तो रेडियस एरिया से किस तरह से रिलेटेड है और सरकमफेरेंस से किस तरह से है। मैंने पहली क्लास में भी बताया था कि जब एरिया होगा वह यूनिट स्क्वायर होगा और जो सरकमफेरेंस होगा वह directly proportional to the length parameter, यानी कि आपके लंबाई के इकाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कौन, रेडियस और सरकमफेरेंस आपस में। तो सिंपल हम यहीं से ही अब अपनी सारी कुछ सारी की सारी चीजें लेकर चलने वाले हैं। तो चलिए एक टेबल बना लीजिए, काफी काम आने वाला है। ये एक बेस मैंने लिया है, अब इस बेस से आगे चलते हैं। आर बराबर अगर सेवन है तो क्षेत्रफल होगा एक सौ चौवन और सरकमफेरेंस होगा चौवालीस। यहाँ मैंने लिख दिया। दोबारा से back to the back slide, अगर मैं पीछे आता हूँ तो मैं अगर आपसे बोलता हूँ कि अगर रेडियस को मैंने डबल कर दिया तो मेरा एरिया क्या होगा और मेरा सरकमफेरेंस क्या होगा, बताओ। रेडियस को मैंने ट्रिपल कर दिया तो मेरा एरिया क्या होगा और मेरा सरकमफेरेंस क्या होगा, बताओ। रेडियस को मैंने वन बाई टू कर दिया तो मेरा एरिया क्या होगा और मेरा सरकमफेरेंस क्या होगा। रेडियस को मैंने नाइन बाई फाइव कर दिया तो मेरा एरिया क्या होगा, मेरा सरकमफेरेंस क्या होगा, बोलो फटाफट।
तो सर एरिया आपका यूनिट स्क्वायर और सरकमफेरेंस आपका टू, ये नौ, ये आपका तीन, ये तीन गुना हो, नाइन गुना हो रहा है और ये तीन गुना हो रहा है, ठीक है ना। और भाई साहब ये एक बटे दो है तो एरिया आपका एक बटे चार और सरकमफेरेंस आपका आधा, ये नौ बटे पाँच है, एरिया आपका इक्यासी बटे पच्चीस और सरकमफेरेंस आपका सेम होने वाला है। तो सरकमफेरेंस यानी कि परिधि की अगर मैं बात करता हूं तो परिधि तो वही रहने वाला है, उतना ही टाइम्स होगा जितना रेडियस के साथ जो हुआ है वो परिधि के साथ हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एरिया पैरामीटर तो वो स्क्वायर में चेंज होगा। जैसे कि एक क्वेश्चन मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, है ना, ऐसे ही रख रहा हूं जैसे कोई भी आ, मैंने अगर आपके सामने एक क्वेश्चन ऐसे ही रख दिया, रैंडम रैंडम क्वेश्चन रख रहा हूं कि कोई भी मेरा एरिया है, area of circle, area of circle मैंने दे दिया भाई, मान लो फोर्टी, क्या कहते हैं, नाइन्टी एट दे दिया मैंने, मान लो ऐसी, है ना, ठीक है, नाइन्टी एट तो क्या दे देंगे यार, मैं नाइन्टी नाइन दे दिया मान लो, ऐसे दे दिया मैंने, मतलब कोई रेडियस वेडियस कुछ नहीं दिया। If radius is half, है ना, यदि त्रिज्या आधी हो जाती है, त्रिज्या पता नहीं है अपन को, तो एरिया कितना हो जाएगा नया वाला। तो कॉमन सेंस वाली बात है, मतलब अक्सर आपको कैसा भी डेटा दे सकता है जहां पर आपको मैनिपुलेट भी करना पड़ेगा चीजों को, ठीक है। चलो तो सिंपल सी बात है सर, आप जब रेडियस को हाफ कर रहे हो तो आपको कुछ नहीं करना, 99 बाई फोर आंसर देना है, कुल मिलाकर बात ये है। मेरा कहने का मतलब समझ में आ रहा है ना आपको कि कभी कभार आपको रेडियस निकालनी भी ना पड़े, वरना आप ये सोचते हो कि त्रिज्या कैसे निकालूंगा, ये कैसे करूंगा, वो कैसे करूंगा, अब ना निकालना ही नहीं है, क्यों निकालना है। चलिए तो आप डायरेक्टली अपनी यूनिट के हिसाब से कर सकते हो। अब यहां पर आपको जरूरी नहीं है कि सात में ही हो मल्टीपल, क्यों जरूरी थोड़ी है सात की रेडियस हो, इस तरह से आपकी चीजें चलती हैं। अब चलते हैं आगे। अब रेडियस अगर आपकी सात है और एरिया आपका एक सौ चौवन है और सी आपका चौवालीस है, तो आइए फटाफट से एक चार्ट बनाते हैं, अपनी कॉपी में आ जाओ। रेडियस अगर मैं चौदह मान लेता हूं, त्रिज्या अगर मेरी चौदह हो गई तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। अगर आपने इसके सापेक्ष में दुगना किया है तो आपको इसके सापेक्ष में चार गुना करना पड़ेगा, जो मुझे याद है 616 होगा, आपको भी याद ही करना है, और आपका जो सरकमफेरेंस हो जाएगा वो दुगना ही हो जाएगा।
अगर मैंने रेडियस को मान लिया 21 यानी कि सात का आपने तीन गुना कर दिया, यानी कि एरिया कितना हो जाएगा? नौ गुना। हमें पता है, आप लोगों को भी पता होगा, तेरह सौ छियासी होगा। क्योंकि ये आपने तीन गुना किया है तो ये नौ गुना होगा। और ये कितना होगा? ये तो तीन गुना ही होगा। रेडियस अगर आपने 28 कर दी, ये सब कुछ किसके रेफरेंस में? इस सात के रेफरेंस में हो रहा है। तभी मैंने उसको नीले में लिखा है, बाकियों को लाल में। ये चार गुना हो गया तो ये सोलह गुना हो जाएगा, यानी कि एक सौ चौवन का सोलह गुना। बताओ क्या होगा? छब्बीस? बोलते जाओ। चौबीस चौसठ। सरकमफेरेंस कितनी हो जाएगी? 176 क्योंकि चौवालीस का चार गुना। क्लियर? समझ में आ रही है? भाई एक सौ एक वन वन फिफ्टी फोर का मैंने सोलह गुना क्यों किया? क्योंकि रेडियस को मैंने चार गुना किया था। अगर मैं रेडियस को पैंतीस रख देता हूँ तो मेरा एरिया कितना होगा बताओ? अड़तीस सौ पचास। और सरकमफेरेंस 220 अब आगे देखिएगा। रेडियस को अगर मैं कह देता हूँ 3.5 रख दो। 3.5 से क्या तात्पर्य है आपका? सर, आप इसमें पॉइंट दस का भाग दे रहे हो। आप अगर इसमें दस का भाग दे रहे हो तो आपके क्षेत्रफल में किसका भाग जाएगा? सौ का। और आपके सरकमफेरेंस में किसका जाएगा? दस का। यूनिट, केवल यूनिट का काम है, क्योंकि आपको जब 35 पता है तो 3.5 निकालने में कौन से पैसे लग रहे हैं? अगर मैं रेडियस को अगर 2.1 मान लेता हूँ तो एरिया कितना हो जाएगा? सर 2.1 का तेरह होता है। यहाँ आपने 10 का भाग दिया तो एरिया में 100 का भाग दो, तेरह पॉइंट छियासी। और सरकमफेरेंस तेरह पॉइंट दो। क्या बात है, केवल एक पॉइंट का। क्लियर? अगर मैं आपसे कह देता हूँ कि रेडियस मेरी कितनी है, 10.5 है, तो बताओ एरिया कितना होगा? दिमाग लगाकर बताना, ऐसे ही मत बता देना बस। रेडियस मैंने 10.5 दे दी तो ये 21 बटे दो है, यानी कि 21 का एरिया पता है तो तेरह सौ छियासी बटे चार। क्योंकि जब रेडियस आपकी आधी हो रही है 21 के सापेक्ष में तो क्षेत्रफल बटे चार होगा और सरकमफेरेंस कितना हो जाएगा? छियासठ। सरकमफेरेंस कितना हो जाएगा? छियासठ। ठीक है, अगर मैं रेडियस की बात करता हूँ 4.9 है तो एरिया कितना होगा?
तो गुरुजी जब बोला गया है कि ये सात है, इसका एक सौ चौवन है, आप पॉइंट सात गुना कर रहे हो या सात बटे दस कर रहे हो तो आपको इससे उनचास बटे दस का गुणा करना पड़ेगा। तो एक सौ चौवन इंटू ये तो सात का, और सात बटे दस का आप गुणा कर रहे हो तो आपको उनचास बटे सौ करना पड़ेगा। तो सॉल्व कर लेना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। सरकमफेरेंस कितना हो जाएगा? चौवालीस का सात बटे दस। गुणज निकालना है आपको तो बस। गुणज निकालना है, मल्टीपल निकालना है। अपना काम हो जाए अपने आप। भाई, जब आपने सात में क्या गुणा किया कि चार पॉइंट नौ आ गया, सात बटे दस का ही तो किया है। सोचो ना, सरकमफेरेंस निकल गया और वो निकल गया। इस तरह से। हाँ टू पॉइंट एक में छिया छिया, छियासठ लिखा है ना? टू पॉइंट एक में छियासठ होगा, ऐसा बोल रहे हैं। क्यों होगा भाई छियासठ? तेरह पॉइंट दो ही तो होगा। चलो, आइए, अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ़। अभी तो हमने ये समझा है, हालाँकि अब क्वेश्चन कर लेते हैं फटाफट से। कुछ आ, इसके कर लेते हैं कमरे के। मैंने सर्कल के वैसे आपको क्वेश्चन दे दिए हैं, तो चाहें तो आप सर्किल निपटा सकते हैं वैसे तो थोड़ा बहुत, लेकिन अभी भी कुछ सेक्टर वेक्टर बाकी है, वो हम करेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन है, इसका आंसर आप दे सकते हैं सर्किल के बारे में फटाफट से, दीजिए फटाफट। तो कैसे होगा? वृत्त का क्षेत्रफल दे रखा है तीन सौ छियालीस पॉइंट पाँच, तो रेडियस कितनी हो गई? दस पॉइंट पाँच, और परिधि कितनी हो जाएगी? यानी कि आपका इक्कीस बटे दो का आधा करना है, सिक्सटी सिक्स आपका राइट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए उसके बाद आपका वृत्त का क्षेत्रफल दे दिया एक सौ चौबीस पॉइंट चौहत्तर। अब आपको ये देखना है कि ये अपने व्यास आपको निकालना है, तो ये आपके सामने एक सौ चौबीस पॉइंट चौहत्तर है, तो ये किसका मल्टीपल है वो भी आप देख सकते हो कि यार ये एक सौ चौवन से किसका मल्टीपल जा रहा है। अगर एक सौ चौवन के रेस्पेक्ट में ये किसी का मल्टीपल निकल रहा है, जैसे पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, तो मैं यहाँ देख सकता हूँ कि ये एक सौ चौवन के रेस्पेक्ट में किसका मल्टीपल निकलेगा। एक सौ चौवन, एक सौ चौबीस चौहत्तर है, अगर मैं इसमें एक सौ चौवन का भाग देता हूं तो ये इक्यासी का मल्टीपल निकल रहा है, यानी कि नौ गुना, यानी कि सात नाम तिरसठ, सिक्स पॉइंट थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा।
Six point three right answer हो जाएगा इसका, बिना पेन चलाए। भाई कॉमन सेंस वाली बात है, मैंने क्या देखा, एरिया देखा, ये मैं देखता हूँ कि ये अगर 15.4 होता, मतलब रेडी, अगर मैं बात कर रहा हूँ कि ये एक सौ चौवन होता, 15.4 होता या पंद्रह, one point one five four होता, तो ये इसका कौन सा मल्टीपल है, ये 81 टाइम्स है इसका। अब 81 टाइम्स कब हुआ है, तब हुआ है जब आपका सेवन टाइम्स, नाइन टाइम्स हुआ है, नौ सात तिरसठ, सिक्स पॉइंट थ्री। क्लियर है? तो ऐसे करना है। हालाँकि इन पे हम काम करेंगे, ये आपका टास्क है, आज आप कैसे करते हैं सारे क्वेश्चंस, किस तरह से आप करेंगे, ये आपका टास्क है। वैसे तो करना, तो हम तो चलो वो जो क्वेश्चंस रह रहे हैं हमारे उनको निपटाते हैं फटाफट, ठीक है। चलो इनको निपटाते हैं आयत वाले जो कुछ कल हमारे क्वेश्चंस थे। अभी सर्किल बाकी है, उस सर्किल को अभी हम निपटाएँगे, है ना। हाँ चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। चलिए इन क्वेश्चंस को करिए, और भाई जिनको वैल्यू पता है वो लाइक करें जरूर सेशन को, है ना। अगर आप लाइक नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं है, लेकिन डिसलाइक भी ना करें, लेकिन लाइक जरूर करें जिनको समझ में आ रहा है। जिनको नहीं आ रहा है उनका तो मैं कुछ कर भी नहीं सकता हूं वैसे भी, क्योंकि जब इतना प्यारी थ्योरी समझ में नहीं आ सकती तो फिर पैसे दे के पढ़ना पड़ेगा आपको, है ना। चलिए बारह पॉइंट छह होगा क्या, एक बार चेक कर लेना। नौ सात तिरसठ, nine times eighty one times हो रहा है ना। चलिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। एक कमरे की लंबाई चौड़ाई से 20 मीटर अधिक है, लंबाई 10 मीटर कम तथा चौड़ाई 5 मीटर बढ़ा दी जाए। ये बहुत प्यारा प्रश्न है। देखो तो क्षेत्रफल अपरिवर्तित रहता है, यानी कि आयत का जो क्षेत्रफल है लंबाई चौड़ाई से 20 मीटर अधिक है, यानी कि अगर चौड़ाई से 20 मीटर अधिक है तो चौड़ाई को अगर मैं x मान लूं, सुनिएगा, तो लंबाई कितनी हो जाएगी, x plus बीस लंबाई इंटू चौड़ाई, यानी कि जो ये एरिया है वो अब लंबाई को अगर 10 मीटर कम कर दिया जाए, इसको और 10 मीटर कम कर दिया जाए, यानी कि x plus दस हो जाएगा, और चौड़ाई को 5 मीटर बढ़ा दिया जाए, यानी कि ये x plus पांच हो जाएगा। तो एरिया बराबर होना चाहिए, तो दोनों के एरिया को मैंने बराबर कर दिया। अब आइए सॉल्व कर लेता हूं। एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स बराबर x को इससे गुणा करूंगा तो एक्स स्क्वायर प्लस पांच एक्स, दस को गुणा करूंगा दस एक्स प्लस पचास। तो कितना प्यारा कॉन्सेप्ट है ना, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, पांच एक्स बराबर आपका पचास है, तो एक्स बराबर आपका दस निकल कर आ गया, और यही आपका सही उत्तर भी है।
एरिया पूछा गया है तो कहीं से भी निकाल लें। दस रखेंगे, तीस इंटू दस, तीन सौ आंसर आ जाएगा। लंबाई इंटू चौड़ाई। तो ये आपका राइट आंसर है। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, आप लोगों ने सबने सही जवाब दिया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से करिए। अच्छा डायमीटर पूछा था ना तो बारह पॉइंट छह होगा। हाँ वो मैंने देखा नहीं होगा शायद। कोई खेल का मैदान आयतकार है, मैदान पर 25 पैसे प्रति मीटर स्क्वायर के भाव से हज़ार रुपए का खर्चा आता है। अब दिमाग लगाओ, मतलब यार 25 पैसे पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से हज़ार रुपए आप देने पड़ रहे हैं आपको, तो हज़ार रुपए आपको देने पड़े और 25 पैसे यानी कि क्या हम कह सकते हैं एक रुपए का चौथा हिस्सा, यानी कि 4000 मीटर स्क्वायर पर आपका काम हुआ है। हाँ या ना बोलो, यही तो आपका एरिया होगा। सर आप कैसे कह सकते हो कि ये एरिया होगा, क्योंकि यहाँ आपके पास जो रुपया है वो यूनिट स्क्वायर में है, तो एरिया है। चलिए ठीक है, अगर हम आगे बात करते हैं कि मैदान की चौड़ाई आपको दे रखी है 50 और लंबाई आपकी 20 बढ़ा दी जाए तो नया खर्चा बताइए। तो मैदान की चौड़ाई 50 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, जब मेरा एरिया निकल कर आ गया तो यहाँ से मैं चौड़ाई, लंबाई इंटू चौड़ाई के हिसाब से चौड़ाई अगर मेरे को 50 दे रखी है तो यहाँ मैं काट दूँगा, लंबाई निकल कर आ जाएगी 80। अब क्या बोला जा रहा है कि लंबाई को 20 बढ़ा दिया जाए तो नई लंबाई 100 हो गई, चौड़ाई पर कुछ बोला नहीं है, है ना, नई लंबाई 100 हो गई, कोई गड़बड़ है क्या? क्या हो गया, एनी प्रॉब्लम पिछले वाले में कोई दिक्कत आई क्या? X minus दस होगा पीछे में, क्यों भाई x minus दस क्यों होगा? लेंथ तो डिक्रीज कर दी ना, तो बुद्धि लगानी पड़ती है यार, इसलिए नहीं हो रहा तुमसे। दस मीटर कम कर दिया तो पहले x plus बीस थी, उससे अगर दस मीटर कम करूँगा तो यही तो होगी। अब ये भी समस्या है, ये भी तो नहीं लग रहा है ना। सतपाल वर्मा, चलो भाई इतना ही बुद्धि लगा सकते हो डियर, अब क्या कर सकते हैं, इससे ज्यादा तो कुछ कर नहीं पाएँगे, है ना। चलिए इससे ज़्यादा नहीं कर पाएँगे ना, आप उसमें दिमाग लगाओगे तभी हो पाएगा, वरना फिर आते आते भी नहीं आएगा ना, प्रॉब्लम ये हो जाएगी। अब इस क्वेश्चन का हम देख रहे थे कि एरिया कितना होने वाला है। अरे एरिया में कोई गड़बड़ है क्या? एरिया पैरामीटर जब मैंने निकाला कि 25 पैसे के हिसाब से बात मैं कर रहा हूँ, तो आपका खर्चा पूछा गया है यार, मैं वही पूछूँ, खर्चा पूछा गया है, लंबाई बढ़ा दी गई है तो एरिया कितना निकल कर आ जाएगा, सौ इंटू सौ इंटू पचास, पाँच हजार आपका हो गया, तो पाँच हजार आपका एरिया हो गया। और खर्चा पूछा जा रहा है यानी कि एक बटे चार का भाग दे देंगे तो बारह सौ पचास, बारह सौ पचास रुपये। अब खर्चा आपका बारह सौ पचास हो गया, ठीक है। अब खर्चा जो हो गया आपका वो बारह सौ पचास हो गया। नेक्स्ट चलो करिए क्वेश्चन, बड़ा प्यारे प्यारे प्रश्न है, प्यारे प्यारे। 25 से 25 मीटर लंबे और 15 मीटर चौड़े एक आयताकार क्षेत्र के चारों ओर 3.5 मीटर चौड़ा रास्ता है, तो रास्ते पर 25 रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से फर्श बिछाने का खर्चा बताओ। तो आपको क्या करना है, चारों ओर है यानी कि आपको रस, पाथ का एरिया निकालना है, पाथ एरिया जो कि कहाँ है, आउटसाइड है, आउटसाइड ही है ना, देख लेते हैं। तो क्या होता है भाई, ये पाथ का जो क्षेत्रफल होगा वो यही होगा, बताया हुआ है पूरा प्रूफ के साथ। तो हम यहाँ क्या कह सकते हैं, 25 और 15 40, 40 और 7 सैंतालीस, सैंतालीस इंटू सात, तो ये अपना क्या हो गया, एरिया हो गया। रास्ते पर 25 रुपए के हिसाब से खर्चा बिछवा रहे हो, मतलब खर्चा लग रहा है, तो ये अगर एरिया हो गया तो कुल खर्चा कितना हो जाएगा, सैंतालीस इंटू सात इंटू पच्चीस। तो गुणा करने पर कितना आ रहा है मेरे मित्रों, जल्दी से बता दो, सैंतालीस इंटू सात इंटू पच्चीस, तो गुणा करने पर आ रहा है बयासी पच्चीस। इतने रुपए आपका क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर हो जाएगा। मजा आ गया। चलिए भाई, लाइक वाइक करते रहें, जिनसे नहीं हो पा रहा है प्लीज कोशिश करें एक बार, शायद आप कर पाएँ। इस क्वेश्चन का जवाब आप मुझे दे सकते हैं तो दीजिए फटाफट से। 180 मीटर और 160 मीटर वाले आयतकार क्षेत्र के चारों ओर 10 मीटर रास्ता बनाना है तो रास्ते का क्षेत्रफल डायरेक्ट भी करना आप सीखो थोड़ा सा यार। ये कितना हो जाएगा आप 240, 340, 340 और 20, 380 इंटू 20 हैं। गड़बड़ हो चुकी है क्या? कोई गड़बड़ तो नहीं? एरिया ऑफ पाथ निकालना है, रेक्टेंगुलर पाथ है ना, तो आपको सिंपल सा लॉजिक यहाँ अपनाना है और वही आपको करना है। एल प्लस बी वाला कॉन्सेप्ट यार बताया हुआ है फॉर्मूला, ऐसे क्यों कर रहे हो तुम? हैं इनसाइड है आउटसाइड है? A path width 10 meter surrounded from the outside of a rectangle garden whose measurement 180 और 160 मीटर वाले आयताकार क्षेत्र के चारों ओर 10 मीटर चौड़ा रास्ता है, तो रास्ते का क्षेत्रफल बताना है। आउटसाइड है क्या इनसाइड है? है भाई साहब, चक्कर क्या है भाई, बोलिए बोलिए। 360, यहां हो रहा है कितना, 340 प्लस 20, 300, अरे आ तो गया, आउटसाइड ही है, मैंने गड़बड़ कर दी थी है ना, गुणा गुणा जोड़ वोड़ में बहत्तर सौ आ जाएगा। नेक्स्ट, एक आयताकार बगीचा 10 मीटर लंबा है, पैंसठ मीटर चौड़ा है, इसके अंदर चारों ओर, अब अंदर आ गया 110 और पैंसठ हो जाएगा कितना, 175, 175 में से माइनस करना है 5, क्योंकि ढाई इंटू दो पाँच होता है, इंटू पाँच, और आठ रुपए के हिसाब से खर्चा ले रहा हूँ, तो 170 इंटू पाँच इंटू आठ पंजे चालीस, तो सत्रह चौके अड़सठ, सिक्सटी एट हंड्रेड। ये लो भाई, आ गया मजा, ये लो। अगला क्वेश्चन, चौहत्तर सेंटीमीटर लंबे और चौवालीस सेंटीमीटर चौड़े कमरे के फर्श में प्रयोग आने वाली संभावित वर्गाकार टाइल्स कितनी है? सबसे बड़ी तो चौहत्तर सेंटीमीटर है और चौवालीस सेंटीमीटर है। अब इसका एक आपको एससीएफ निकालना होगा जो इन दोनों में आपकी डायमेंशन को शो कर सके, यानी कि अगर मैंने इसमें से ये घटाया तो 30 आया, अब 30 तो इसका मल्टीपल हो नहीं सकता क्योंकि 5 से तो कोई जा नहीं रहा है, तो ये आया 2 और 15, तो आपका केवल और केवल कितना निकल कर आ जाएगा, 2 सेंटीमीटर लंबी टाइल हो सकती है वर्गाकार। तो वर्गाकार टाइल का जो सबसे बड़ी भुजा होगी वो 2 सेंटीमीटर होगी। ठीक है दीपिका, आप, आपने मेरी शायद थ्योरी वाली क्लास नहीं पढ़ी है, यही समस्या होती है रेगुलर ना पढ़ने की। कुछ लोगों को लग रहा है थोड़ा एक्सप्लेन करें, ये सब कुछ थ्योरी पूरी पढ़ाई गई है। अब आप कहोगे कहाँ पढ़ाई है, आज पढ़ाओ अभी पढ़ाओ सर, तो ऐसे नहीं होता है डियर, आपको मेरी क्लास में रेगुलर पढ़ना पड़ेगा तब जाके थोड़ी वैल्यू समझ में आएगी, अन्यथा आप घूम ही रहे हो। आपको चाहिए कि एक ही जगह एक ही सेकंड में या एक ही घंटे में मैं पूरी मैथ खत्म कर जाऊं, तो ये मेरे लिए पॉसिबल वाला काम नहीं हो पाएगा और ना आपके लिए हो पाएगा और ना ही उससे आप पेपर में सिलेक्शन ले सकते हो। सब कुछ पढ़ाया हुआ है थ्योरी बेस, पूरी थ्योरी पढ़ाई है, अगर आप देखोगे तो ही हो पाएगा, वरना अभी मुझे पता है वीडियो देखने के बाद चल साइड में गया वीडियो, उसके बाद हम देखेंगे अब कभी होगा तो होगा, अब अगली बार जब पढ़ाएंगे तब पढ़ेंगे Mensuration। यही होता है, इंसान की मेंटेलिटी यही है, कोई सीखना नहीं चाहता है, कोई नहीं सीखना चाहता, उसको चाहिए हलवा हाथ के हाथ मिल जाइए, हाथ के हाथ पढ़ा दीजिए बस। तो समझ में क्यों नहीं आ रहा है, कारण मेरे को पता लग गया, मुझे पता था जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो सिट्टी पिट्टी गुम हो जानी है, कारण थ्योरी नहीं पढ़ी ना।
मेरे को इस बीच, इस चीज पे बहुत बच्चों पे गुस्सा आता है। पढ़ना चाहते हैं, सिलेक्शन सब लेना चाहते हैं, लेकिन रेगुलर कोई नहीं रहना चाहता। हर किसी को चाहिए एक दिन में सिलेक्शन, एक दिन में इंस्टेंटली सब कुछ। ऐसे काम नहीं चलेगा ना डियर। चलिए देखिए, 48 सेंटीमीटर लंबे और 32 सेंटीमीटर चौड़े कमरे के फर्श में प्रयोग आने वाली सबसे बड़ी टाइल्स। तो यही बात है, इन दोनों का एचसीएफ निकालिए, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो होगा वही आपकी 48 और 32 सेंटीमीटर में आने वाली सबसे बड़ी भुजा होने वाली है। एक बटे चार कैसे आया लास्ट में बताओ भाई, एक बटे चार कैसे आया बताओ, कहाँ एक बटे चार? अभी एक बटे चार कैसे आया इसको नहीं पता है, जबकि एरिया निकाल दिया है, खर्चा पूछा गया है, 25 पैसे प्रति मीटर स्क्वायर है, एक बटे चार का यहाँ काम भी लिया गया है, लेकिन फिर भी इसको नहीं पता है। एक बच्चा कह रहा है आपको आता है ना इसलिए, तो भाई सिखाया है मैंने आपको भी करने के लिए। रेगुलर नहीं रहोगे तो लाइफ में कहीं सक्सेसफुल नहीं रह सकते। आज मेरी बात लिख के रख लो, भटकोगे फिर अंत में जब भी आपको सफलता मिलेगी तो उसके पीछे कारण रहेगा रेगुलरिटी का। और ये लाइफ में मैं आपको डेली इसलिए पिन करता हूँ इस चीज के लिए क्योंकि अनसक्सेसफुल लोगों की संख्या ज्यादा है सक्सेसफुल लोगों की अपेक्षा। कारण रेगुलर ना होना, ये कमी है तुम लोगों की और इस कमी को तुम अपनी बहुत बड़ी ताकत समझते हो। मैंने इस टीचर को इग्नोर कर दिया, ये पढ़ाता है, मैंने नहीं पढ़ी क्लास, छोड़ो अगली बार पढ़ूँगा कोई और से, तो वो भी ऐसा ही करेगा तुम्हारे साथ। क्यों? क्योंकि तुम्हारी आदत खराब है। आदत सुधारिए तब जाके सुधरोगे। अभी मैं कैच द मैथ के बारे में बताता हूं कि मेरा क्वेश्चन आया क्लासरूम से, डायरेक्ट क्वेश्चन आया, फाउंडेशन बैच से डायरेक्ट क्वेश्चन आया, तो क्या बच्चे, अरे यार पता नहीं सर ऐसे बोलते हैं, उनको क्या पता है, पढ़ाई नहीं कभी, अब फायदा भी नहीं होगा उनका। क्यों? क्योंकि जब पढ़ोगे तभी तो फायदा होगा ना। चलिए, तो रेगुलर रहना बहुत आवश्यक है। चाहे एक समय ऐसा था जब मैंने लॉकडाउन सीरीज में भी तैयारी कराई थी, रात को आठ बजे भी क्लास लगाई थी। तो 112 सेंटीमीटर और चौरासी सेंटीमीटर चौड़े कमरे के फर्श में लगाई जाने वाली सबसे बड़ी, अब यहाँ पर भी वही काम करना है, 112 और 84 एचसीएफ बता दो कितना होगा, क्या होने वाला है बताओ, एचसीएफ क्या होने वाला है? सफलता का एक मंत्र यही है भाई। आप ये सोचते हैं कि ऐसी मिल जाएगी चलते फिरते पढ़ते हुए, ऐसे नहीं मिलती है ना। इसका आंसर बताएँ आप, क्या आंसर आने वाला है? तो आपसे क्या पूछा गया है बताइए पहले।
टाइलों की संख्या पूछी गई है, कितनी टाइलें लगा सकते हो। तो सबसे पहले आपने देखा इसका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ जाएगा, यानी कि 28 आ जाएगा। 28 सेंटीमीटर एक ऐसी लेंथ होगी जो वर्गाकार टाइल्स की बन सकती है। तो नंबर ऑफ टाइल्स अगर मुझे निकालना है तो मैं कैसे निकालूँगा, 112 इंटू चौरासी बटे अट्ठाईस इंटू अट्ठाईस, तो ये हो गया चार, ये हो गया तीन, तो चार तिया बारह, तो ट्वेल्व आपका राइट आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, है ना, तो ट्वेल्व आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका। अट्ठाईस ही हो रहा है ना, गए सब, सब गए, डी लगा रहे हैं बताओ। चलिए ठीक है, आइए कैसे करेंगे बताओ। एक बच्चा कह रहा है आप, आप इतना फास्ट कैसे करते हो सर, आप इतना फास्ट कैसे करते हो? आप भी कर रहे हो डियर। और ये वो वाली बात करते हो तुम लोग कि रेगुलर रहना, रेगुलर नहीं होना तो लाइफ में देखो कुछ पता ही नहीं रहेगा तुम्हें क्या हो रहा है। अब ये होमवर्क दिया हुआ है, अब मैं इतनी फास्ट नहीं करूँगा तो फिर तो फिर मैंने मैं इतने सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस ही नहीं कराऊँगा तुम्हें। तो मुझे सोचो कितने टारगेट्स लेकर चलने पड़ते तुम्हारे लिए। कम से कम मैं 500 से 700 क्वेश्चन Mensuration के कराना चाहता हूँ, जिसमें भी आप कहीं दुनिया के किसी एग्जाम में बैठ जाओ, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा फिर यहाँ से। तो ये मुझे करना है कि मैं आपको जब होमवर्क दे रहा हूँ तो मैं आपसे एक्सपेक्टेशंस रख रहा हूँ कि आप होमवर्क करके आओगे। तो गलती सारी की सारी तुम्हारी है कि तुम ना तो होमवर्क करते हो ना रेगुलर रहते हो, फिर कहाँ से होगा भाई साहब, घर पे करो। अब तभी तो इतनी सारी गलतियाँ आ रही है ना। देखो अब 25 सेंटीमीटर 25 परसेंट की अगर वृद्धि करता हूँ तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हो जाएगी बताइए। तो सर 25 प्लस 25 सक्सेसिव केस लगाइए और आंसर पाइए। तो एक तो ये तरीका हो गया डायरेक्ट परसेंटेज वाला, तो ये कितना हो जाएगा भैया छप्पन पच्चीस। और अगर हम रेशो के हिसाब से करें तो चार से पांच, चार से पांच सक्सेसिव केस, सोलह से पच्चीस हो रहा है, तो बात वही है सर। तो यहां कितना हो जाएगा नौ बटे सोलह, छप्पन पच्चीस, सिंपल।
नेक्स्ट करो फटाफट। अब वर्ग की भुजा तीन गुनी हो जाए तो क्षेत्रफल में क्या होगा? अब तीन गुनी हो जाए यानी कि एरिया क्या हो जाएगा? नाइन टाइम्स। तो कितना परिवर्तन आ गया, कितने की वृद्धि हो गई? आठ की वृद्धि हुई है एक के रेस्पेक्ट में। तो आंसर आपका 900 परसेंट नहीं होगा, आपका आंसर होगा 800 परसेंट, क्योंकि जब आपसे परिवर्तन पूछा गया है तो परिवर्तन क्या बताता है? परिवर्तन ये बताता है कि आपका किस तरह से इंक्रीमेंट हुआ है यहाँ पर, ठीक है। इंक्रीमेंट आपको बताना है। कुछ लोग 900 देकर आ जाएँगे, गलती हो जाएगी बस, ठीक है। नेक्स्ट, 112 नहीं कटेगा सर, 112 नहीं कटेगा, इनको 112 भी काट के बताओ। अब यही तो समस्या है, पाड़ा भी नहीं आएगा तो फिर क्या करेंगे, अभी पाड़ा थोड़ी सिखाएँगे यहाँ पर, ठीक है। चलो, वर्ग का परिमाप 48 सेंटीमीटर है तो भुजा बताइए। 12। वर्ग की भुजा आपको दे रखी है, विकर्ण की लंबाई कितनी होगी बताओ, इसका रूट टू टाइम्स आठ। ये आपको विकर्ण दे रखा है, एरिया कितना होगा 225, क्योंकि जो ए रूट टू होता है वहाँ ए जो है वही भुजा होती है। 5.2 विकर्ण वाले वर्ग का क्षेत्रफल, तो 5.2 इंटू पाँच पॉइंट दो बटे दो, क्या बताया था, डी स्क्वायर बटे दो, याद आ रहा है? तो ये कितना हो जाएगा दो पॉइंट छह, छह दूनी बारह, इकाई का अंक आएगा दो, केवल और केवल एक ही ऑप्शन है, तेरह पॉइंट बावन। <laughs> मतलब प्रश्न चिन्ह देखो, एक भाई कह रहा है अट्ठाईस कैसे आ सकता है एक सौ बारह और चौरासी का। अभी बताता हूं सर, हमसे गलती हो गई है सर थोड़ी सी बस, क्योंकि 112 का जब हम गुणा टुकड़ा करते हैं ना, तो 112 के टुकड़े में क्या होता है, सात से तो काटना जानते हो, सात का पाड़ा तो बचपन में सिखाया होगा घर वालों ने, तो सात एकम सात, बचे कितने अपने पास चार, सोलह, ठीक है। अब मैंने इससे कह दिया कि भाई अट्ठाईस तू मेरे को उधार दे दे, तो यहाँ पर हमने देखिया अट्ठाईस इंटू चार, तो एक सौ बारह क्या होता है, अट्ठाईस इंटू चार होता है। नहीं बताऊँगा तो फिर ये गलत भी ठहरा देंगे कि बताओ यार ये कैसा मास्टर है, अट्ठाईस का ही वो कर दिया। अब अट्ठाईस के पाड़े में ये आता है अट्ठाईस या चौरासी, तो दोनों ही अट्ठाईस आ रहे हैं, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो गया, अट्ठाईस हो गया। ये कहानी है, स्थिति देख लो इनकी। और ये यही लोग हैं जो डिसलाइक करते हैं, क्यों, बुद्धि काम करती नहीं है। अब निकाल दिया तो इसमें इनका ही वो है कि यार ये गलत बता दिया, मेरे हिसाब से ये नहीं होगा, ऐसा लगते हैं।
चलो, उस टाइम ये सब बिल गेट्स बन जाते हैं अचानक से ही, और ज्ञान देने की कोई कमी है नहीं वैसे भी। देखिए, वर्ग का विकर्ण आपको दे रखा है, दूसरे वर्ग का विकर्ण ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल पहले वाले से दुगना है, आराम से करना। तो यहाँ पर आपका विकर्ण है, तो भुजा कितनी हो जाएगी, छह। दूसरे वर्ग का विकर्ण जिसका क्षेत्रफल पहले वाले प्रथम वर्ग से दुगना है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा पहले वाले का, छत्तीस, तो दूसरे वाले का एरिया बहत्तर, तो ये दूसरे वाले की भुजा निकालो, रूट बहत्तर यानी कि छह रूट दो, तो आपका विकर्ण कितना हो जाएगा बारह, क्योंकि रूट टू टाइम्स होता है, डी आंसर आ जाएगा। ठीक है, एक बच्चा कह रहा है पीडीएफ नहीं मिलता है, बताओ, हम डालते हैं इनको नहीं मिलता है, बहुत सारे कारण हैं ना देखने के। ठीक है, कोई बात नहीं, वो तो चलो कोई दिक्कत नहीं है ना यार, अब कल दूसरे टीचर के पास चले जाना, दिक्कत थोड़ी है इसमें, ऐसी कोई परेशानी नहीं है, कोई पकड़ के थोड़ी ला रहा है, बस अच्छा कंटेंट दिया जा रहा है और इससे बेटर कंटेंट आपको कहीं पेड कोर्स में भी नहीं मिलेगा। मेरे में तो इससे बेटर मिलेगा, लेकिन औरों के पेड कोर्स में भी नहीं मिलेगा, आप कंपेयर कर लीजिएगा। इतना सिस्टमेटिक तरीके से कोई नहीं पढ़ाएगा। सर्किल पढ़ा रहा हूं, सर्किल के क्वेश्चन दे रहा हूं, ट्राइंगल पढ़ा रहा हूं, ट्राइंगल के क्वेश्चन दे रहा हूं, रेक्टेंगल पढ़ा रहा हूं, रेक्टेंगल के दे रहा हूं, सारे टाइप के हो रहे हैं। स्क्वायर पढ़ा दिया, स्क्वायर के क्वेश्चन दे रहा हूं, फिर छायांकित भाग अभी मिक्स वाले भी पढ़ेंगे, तो ये सब हो रहा है, पढ़ने वाले के लिए है सब ये, ठीक है, ना पढ़ने वाले के लिए कोई वैल्यू नहीं होती है चीज़ों की, है ना। चलो, तो समझ में आ रही है बात। ये क्वेश्चनों को हम कल करने वाले हैं, निपटाने वाले हैं, है ना, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बढ़िया तरीके से पढ़ते रहो, कल इन सभी क्वेश्चंस को हम निपटा देंगे, है ना। पहिए का क्षेत्रफल मैंने सब दे दिया है आज इसमें, आज ये सारे क्वेश्चन आपको करने हैं, ये सर्कुलर वाले मैंने आपको क्वेश्चन डाल दिए हैं आज। अभी साढ़े बारह बजे मैं आईबी की क्लास लेने वाला हूँ, है ना, तो स्कोर बूस्टर सीरीज है, आइएगा जरूर ट्वेल्व थर्टी पर, आपके काम आएगी। हाँ, अब बुलाया मैंने, अब ये सोचेंगे कि यार क्या आना, छोड़ो, क्या मिलेगा इसमें, कोई काम का ही नहीं होगा हमारे। लेकिन इनको लगता है कि मैथ चेंज हो जाती है एग्जाम चेंज होने से, तो वो सोच उनकी है। साढ़े बारह बजे हम मिलेंगे, ठीक है। साथ के साथ एनटीपीसी के बाद कल मैं आपको साढ़े तीन बजे दोपहर में ये कराऊँगा ग्रुप डी का एक सेट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का। साथ के साथ शनिवार को सुबह ग्यारह बजे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, और फिर शनिवार को साढ़े बारह बजे मैं पढ़ाऊँगा नंबर्स के बारे में आईबी के लिए, ठीक है। अब उनके लिए नंबर और आपके लिए नंबर सेम ही रहता है, पहली बात। साथ के साथ में ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप मुझे जरूर जब भी आपका पेपर होता है तो क्वेश्चन जरूर सेंड करें, ठीक है, जरूर क्वेश्चन सेंड करें। अब मुझे कहाँ होगी क्लास, फिर मैं उसकी उंगली पकड़ूं, देखो ये यहाँ होगी साढ़े बारह बजे यहाँ पर, अरे भाई रेगुलरिटी रखो ना यार, आपको पता लग जाएगी क्लास यही होती है साढ़े बारह बजे, रात को आठ बजे मेरी कैच the math Unacademy पर होती है, सिंपल बात है, और कहीं नहीं होती है, ठीक है, दो ही जगह मेरी क्लास होती है बस।
ठीक है ना? साथ के साथ रात को आठ बजे ये सब बताया जाता है, यहाँ पर कैच द मैथ होगा, अनअकैडमी पर होता है, ये डेली आपको लेना है एज ए प्रैक्टिस सेशन, और इससे बेटर सेशन इंडिया में कहीं नहीं मिलेगा, ये पहले ही बता रहा हूँ फ्री में, ठीक है। लिंक आपको कम पेड में भी नहीं मिलेगा, लिंक आपको इसका कमेंट बॉक्स में डाल दिया है मैंने, और आपको कुछ नहीं करना, अनअकैडमी पर जाना है, एसएससी एग्जाम में स्पेशल क्लास पर जाना है और मुझे फॉलो कर लेना है। फॉलो करने के बाद Sahil Khandelwal की प्रोफाइल में जाकर स्पेशल क्लास में जाकर सी ऑल पर जाना है। अगर आप रेगुलर हो तो रेगुलर प्रैक्टिस करते रहो, तब जाके सिलेक्शन होगा, और कुछ ही लोग वो करते हैं और कुछ ही लोगों का हो पाता है, ठीक है। साहिल टेन कोड लगाकर अनलॉक कर लीजिए। और साथ के साथ अगर मेरे से आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इससे फाउंडेशन कोर्स से बेटर प्रिपरेशन कोई बैच नहीं करा सकता आपको। रेगुलर बेसिस पे बने रहें इस बैच में, फाउंडेशन बैच में, ठीक है। और पूरा डिटेल में पढ़ाता हूं और हर एक चीज, मेरा टारगेट तो ये फोड़वाना है और ये आपको फोड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि लाखों लोगों से आगे निकलने का मौका है आपके पास। क्योंकि अभी वो एक लाइन बनी हुई है, कौन सी लाइन? जहां पर सब बराबर है, क्योंकि एसएससी वाले भी खड़े होंगे, बैंक वाले भी खड़े होंगे, रेलवे वाले भी खड़े होंगे और इधर उधर के वाले भी खड़े होंगे। अब उस लाइन में आप कितना तेज दौड़ सकते हो वो मैटर है, और मैं दौड़ाना शुरू कर दिया है। आपको यहाँ पर सब कुछ मिलेगा सब्सक्रिप्शन लेने पर, और ये मौका भी सही है पढ़ाई करने का। साहिल टेन कोड लगाकर मेरे फाउंडेशन बैच से आप जुड़ सकते हो। बारह और चौबीस महीने का बैच है, लेकर एसएससी एग्जाम पर जाइए, फिर गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, उसके बाद में आपको बारह और चौबीस महीने का चूज करना है, और यहाँ पर कोड पूछेगा साहिल टेन लगाकर अभी अधिकतम डिस्काउंट मिल रहा है, ले लीजिए ना, फिर समय तो निकल जाना है। किसी भी कैटेगरी में आप साहिल टेन कोड लगाकर डिस्काउंट ले सकते हैं, ठीक है ना। Take care, thank you so much. मिलता हूं साढ़े बारह बजे, टाइम भी बहुत कम बचा है, पीडीएफ भी सेव करनी है, तो स्टे ट्यून विद अस, ठीक है। और सेशन को लाइक जरूर करिए, जिनको इसकी वैल्यू पता है वही करेंगे, है ना। लाइक शेयर और जरूर करें सेशन को, क्योंकि काम का सेशन है बहुत सबके लिए। ओके, सो अभी कल तो हम बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं, बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Take care, love you all, have a nice day. मिलता हूं थोड़ी देर में आपसे।